जय हिंद दोस्तों, आज हम भारतीय राजव्यवस्था के अंतर्गत CHAPTER 14 इसका हम लोग FINAL PART देखेंगे, जिसमें हम लोग इस चैप्टर से रिलेटेड जितने भी प्रश्न हैं उसको देखेंगे कि प्रीवियस ईयर में कैसा प्रश्न पूछा गया है। ठीक है, तो ये हमारा टॉपिक है केंद्र राज्य संबंध, इससे रिलेटेड जितने भी प्रश्न हैं उसको देखेंगे। ठीक है, चलिए देखते हैं। देखिए, इसमें जितना भी प्रश्न पूछा गया है वो प्रीवियस ईयर का है और हम लोग बहुत अच्छे से उससे समझ सकते हैं कि हम लोग जो भी टॉपिक पढ़ रहे हैं वो टॉपिक परफेक्टली हम लोग अच्छे से पढ़ रहे हैं कि नहीं पढ़ रहे हैं, ये चेक कर सकते हैं। प्लस कैसे क्वेश्चन बनता है एग्जाम में ये भी हम लोग यहाँ से समझ सकते हैं। देखिए, इसमें पहला प्रश्न है, सरकारिया आयोग की सिफारिशों का संबंध है। सरकारिया आयोग इतने बार प्रश्न पूछा गया है कि मैं उसको आ, केवल एक क्वेश्चन को ही यहाँ पे लिया हूँ। बहुत सारा क्वेश्चन केवल सरकारी आयोग से ही पूछा गया है, तो ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। देखिए, ये यूपीपीसीएस 2004 और SSC 2010 में पूछा गया प्रश्न है। ठीक है, सरकारी आयोग की सिफारिशों का संबंध है ए राजस्व वितरण से, बी भारत के राष्ट्रपति की शक्तियों एवं कार्यों से, सी संसद की सदस्यता के आ, आ, से, या फिर डी है केंद्र और राज्यों के बीच संबंधों से। समझ गए होंगे इसका आंसर। देखिए, दूसरा प्रश्न देखते हैं, भारतीय संविधान में अवशिष्ट अधिकारों को, ठीक है, ए संघीय सरकार को दिया गया है, बी राज्य सरकारों को दिया गया है, सी संघीय और राज्य सरकारों को दिया गया है, और डी न संघीय और न ही राज्य सरकारों को दिया गया है। ये प्रश्न पूछा गया था यूपी पीसीएस उन्नीस सौ पंचानवे और फिर ग्यारह में भी पूछा गया है ये प्रश्न। देखिए, तीसरा प्रश्न है, समवर्ती सूची में लिखे विषयों पर अधिनियम बनाने का अधिकार किसके पास है? SSC 1919 में ये प्रश्न पूछा, 1999 में ये प्रश्न पूछा गया है। देखिए, ए है राज्य और संघ, बी है केवल संघ, सी है राज्य और संघ क्षेत्र और डी है केवल राज्य। तो समझ रहे हैं ना आप कैसा प्रश्न पूछा जा रहा है इसमें से, इस टॉपिक इस चैप्टर से जैसा प्रश्न पूछा जा रहा है आपको बहुत अच्छे से उसको ध्यान रखना है कि कैसा पैटर्न को इसमें फॉलो किया गया है। देखिए, चौथा प्रश्न, उन अवशिष्ट मामलों का जिनका केंद्र या राज्य या समवर्ती सूचियों में उल्लेख नहीं है, कौन विधि निर्माण कर सकता है? यानी कि कोई ऐसा आ, मामला है, ठीक है, जिसका ना ही आ, केंद्र में आ, मतलब केंद्र के लिस्ट में उसमें ना ही वर्णन है, ना ही राज्य के और ना ही समवर्ती सूची में, तो ऐसा जो मामला है वो किसके अंतर्गत आएगा? हम लोग इसको भी जानते हैं, जिसको हम लोग अवशिष्ट शक्ति बोलते हैं, है ना। तो ये SSC 2001 में पूछा गया प्रश्न है। देखिए पहला है ए अनन्य रूप से केवल राज्य विधानमंडल, या फिर बी केवल संसद, और सी है राज्य विधानमंडल में सहमत होने पर संसद, या फिर डी है सर्वोच्च न्यायालय के द्वारा न्यायालय निर्णयन के अनुसार संसद अथवा विधानमंडल, राज्य विधानमंडल। ठीक है, तो ये हम लोग को काफ़ी अच्छे से पता है। देखिए अगला प्रश्न है, सरकारिया आयोग की स्थापना निम्नलिखित में से किसके संबंध में जांच के लिए हुई थी? ये SSC 2010 में पूछा गया प्रश्न है। देखिए ए है जेल सुधार, बी है केंद्र राज्यों का संबंध, सी है पिछड़े वर्ग के उत्थान के लिए, या फिर डी है शिक्षा सुधार। देखिए छठवां प्रश्न है, पंचायती राज विषय है। ये देखिए बीपीपी, बीपीएससी उन्नीस सौ चौरानवे, फिर CGPSC 2012 में पूछा गया प्रश्न है। देखिए इसमें ए है समवर्ती सूची में, बी है केंद्र की सूची में, सी है राज्य की सूची में और डी है विशेषाधिकार की सूची में। देखिए मैं पूरा जो लिस्ट दिया था उसी के लिस्ट के अंतर्गत ये भी सारी चीज़ें प्रश्न है, है ना। देखिए सातवां प्रश्न है, भूमि सुधार के विषय के अंतर्गत है ना, भूमि सुधार खाली स्थान के विषय के अंतर्गत है। ये बीपीएससी में पूछा गया था। देखिए ए है संघ सूची, बी है समवर्ती सूची, सी है राज्य सूची और डी है इनमें से कोई नहीं। तो क्या हो सकता है इसका? देखिए आठवां प्रश्न है, आर्थिक नियोजन विषय है। ये बीपीएससी 2005 में पूछा गया प्रश्न है। ठीक है, आर्थिक नियोजन विषय है संघ सूची में या फिर राज्य सूची में या फिर समवर्ती सूची में या फिर डी किसी सूची में उल्लेखित नहीं है। तो देख रहे हैं आप कैसा ऑप्शन बन रहा है, कैसा प्रश्न बन रहा है। देखिए नौवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा विषय समवर्ती सूची में है? ठीक है, ये बीपीएससी 2005 में पूछा गया प्रश्न है। ए है कृषि, बी है शिक्षा, सी है पुलिस और डी है रक्षा। ठीक है, तो ये कैसा पैटर्न है आप सब आपको अच्छे समझ में आ रहा होगा। जो मैं लिस्ट दिया उसको बस उतने को अच्छे से आप पढ़ लेंगे तो आपको काफ़ी अच्छे से आप क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। दसवां प्रश्न देखिए, भारतीय संविधान की सातवीं अनुसूची अनुसूची के अंतर्गत संघ सूची में निम्नलिखित में से किसका उल्लेख नहीं है?
देखिए ये यूपी पीसीएस प्री में उन्नीस सौ संतानवे में यह प्रश्न पूछा गया है। ए है बैंकिंग, बी है बीमा, सी है जनगणना और डी है गैस। देखिए ग्यारह प्रश्न देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा विषय संघ सूची के अंतर्गत समाविष्ट है? एसएससी 2000 में प्रश्न पूछा गया है। संघ सूची में इस, इस लिस्ट में से संघ सूची में कौन सा है, ठीक है। देखिए ए है पुलिस, बी है जनगणना, सी है भू भू आगम और डी है लोक स्वास्थ्य और सफाई का प्रबंध। देखिए बारह प्रश्न है, निम्नलिखित सूची में से किसके अंतर्गत शिक्षा आती है? यह आरआरबी 2004 में पूछा गया प्रश्न है। ए राज्य सूची के अंतर्गत या फिर बी है स्थानीय सूची या फिर सी है सिंचाई और डी है सुरक्षा। ठीक है, देखिए अगला प्रश्न देखते हैं। समाज सामाजिक सुरक्षा एवं सामाजिक बीमा विषय है। ये आरआरबी 2003 में पूछा गया प्रश्न है। देखिए ए है समवर्ती सूची में, बी है राज्य सूची में, सी है अवशिष्ट सूची में या फिर डी है संघीय सूची में। चौदह प्रश्न देखते हैं। संविधान में जन स्वास्थ्य एवं स्वच्छता तथा अस्पताल और औषधालय किस सूची में आते हैं? ये एसएससी 2015 में पूछा गया प्रश्न है। देखिए ए है राज्य सूची, बी है समवर्ती सूची और सी है केंद्रीय सूची और डी है किसी सूची में नहीं। देखिए आखिरी प्रश्न है ये, केंद्र राज्य संबंध में विवाद का एक कारण रहा है। ये एसएससी 2017 में पूछा गया प्रश्न है। राष्ट्रपति का पद या फिर बी है राज्यपाल का पद या फिर सी है प्रधानमंत्री का पद या फिर डी है मुख्यमंत्री का पद। देखिए ये हम लोग नहीं पढ़े थे, लेकिन आप देखेंगे कि ये जो राज्यपाल का पद, मैं इसका आंसर मतलब बता दे रहा हूँ आपको। ये जो राज्यपाल का जो पद है ये ज़्यादा विवादित होता है। ये इसलिए विवादित होता है कि आप देखे होंगे कि राज्यों में जो सीएम है, मुख्यमंत्री का जो शासन होता है उसमें क्या करता है, यानी कि केंद्र यानी कि राष्ट्रपति या फिर केंद्र कह लो, वो डायरेक्टली क्या करते हैं, राज्यपाल के थ्रू गवर्न करते हैं। तो कई बार राज्यपाल के पद के लिए विवाद हो जाता है, क्योंकि राज्यपाल, अब मुख्यमंत्री पूरी तरीके से स्वतंत्र नहीं रहता है, कुछ भी विधि बनाना है या कुछ भी ऐसा करना है तो वो क्या करना पड़ेगा, राज्यपाल से एक बार सिफारिश या फिर पूछना पड़ता है। तो इस तरीके से क्या होता है कि कई बार इसमें समस्याएं आती हैं, तो इसलिए राज्यपाल का जो पद है वो कई बार विवादित रहता है। ठीक है, तो ये कंप्लीट हो गया। अब फिर से नए वीडियो में मिलेंगे अगले CHAPTER में। तब तक के लिए जय हिंद।